Hello students, welcome back to the channel. तो बच्चों अब हमने बात करनी है D and f block के एनसीईआरटी के बारे में बच्चों। तो एनसीईआरटी में पहला क्वेश्चन क्या है ये देख लेते हैं। Silver atom has completely filled d orbital. तो सिल्वर में हमको पता है कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है सिल्वर की, ये होती है हमारे पास four d ten five s one. बच्चे कॉपर के नीचे आता है हमारे पास सिल्वर, उसके नीचे आता है गोल्ड, और कॉपर के बाद होता है जिंक, फिर आता है कैडमियम, फिर आता है मरकरी। ये मैंने आपको d-block element जब हमने first series, second series, third series learn करा था उसमें सारा बच्चों अच्छे से सिखा रखा है। ओके, तो सिल्वर की कॉन्फ़िगरेशन क्या है, four d ten, five s one. Okay, तो वो कह रहा है ग्राउंड स्टेट में फोर डी टेन है तब भी आप इसको ट्रांजिशन एलिमेंट बोल रहे हैं। अब बच्चों ट्रांजिशन एलिमेंट उसी को बोल सकते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट हम उसी को बोल सकते हैं जिसमें इनकम्प्लीट डी हो, इनकम्प्लीट डी हो उसी को बोल सकते हैं। बट इसमें तो डी एकदम कंप्लीट है, तो बच्चे डी कंप्लीट तो है, बट हम ये देखेंगे कि डी कंप्लीट इसकी ग्राउंड स्टेट में होता है, इसकी एक्साइटेड स्टेट में हम डी को एक इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं। कैसे सर? पहले मैं कुछ ऑक्सीडेशन स्टेट बताता हूँ आपको। जैसे ए जी एन ओ थ्री में हमारे पास बताइए सिल्वर की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, तो सिल्वर यहाँ पर ये पूरा का पूरा एन ओ थ्री होता है माइनस वन, तो सिल्वर हो गया प्लस वन, तो प्लस वन का मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा, एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो बच्चों मैं ए जी पॉजिटिव लगाऊंगा। What will be A G positive? It is four d ten five s zero. तो इसको नहीं लिखेंगे क्योंकि फाइव एस जीरो है, इसको लिखने की जरूरत नहीं होती, तो फोर डी टेन है। अभी भी फोर डी टेन है, मतलब इस वाले कॉन्फ़िगरेशन में हम इसको ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं कह सकते क्योंकि इसमें डी भरा हुआ है। बिकॉज ट्रांजिशन एलिमेंट के लिए हमको क्या बोलना पड़ेगा, इनकम्प्लीट डी। चलो एक और कंपाउंड बच्चों मैं बताता हूँ आपको, A G two O. A G two O देख लो, इसमें सिल्वर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाले ज़रा, कैसे निकालेंगे, two x minus two is equal to zero, two x will be is equal to plus two, x will be is equal to plus one. तो ये बच्चों हमारे पास क्या आ गया, अगेन प्लस वन। तो प्लस वन का मतलब तो बच्चों फिर क्या हो गया, फोर डी टेन। तो ऐसी भी कोई स्टेट होती है बच्चों जिसमें ए जी की प्लस टू आ जाए? यस हो सकती है। वो क्या है हमारे पास, हम लिखेंगे यहाँ पर देखना, यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, ए जी एफ टू। फ्लोरीन ही ऐसा एलिमेंट है स्टूडेंट्स जो ए जी से दो इलेक्ट्रॉन निकाल सकता है। दो का मतलब है, देखना इधर ध्यान से, अब ए जी की ऑक्सीडेशन स्टेट निकाले जाएगा यहाँ पर, तो बच्चों यहाँ आ रही है प्लस टू, प्लस टू का मतलब है ए जी टू पॉजिटिव में चला गया बच्चों। तो अब इस पर इसके पास फोर डी नाइन रहेंगे, मतलब इनकम्प्लीट डी आ गया। यहाँ मैं लिखूंगा क्या प्रेजेंट हो गया, इनकम्प्लीट डी प्रेजेंट, इसीलिए इसको हम ट्रांजिशन बोल सकते हैं। एक और कंपाउंड होता है जिसमें सिल्वर बच्चों प्लस थ्री भी शो कर सकता है, वो ये होता है। ये दोनों के दोनों कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होते हैं, ओके, और फ्लोरीन के पास ही बच्चों इतनी पावर है कि सिल्वर के इतने स्टेबल में से मींस फोर डी टेन में से भी वो इलेक्ट्रॉन निकाल के ले गया, तो फ्लोरीन ही ऐसा कर सकता है। और इस वाले कंपाउंड में बच्चों सिल्वर की प्लस थ्री होती है, तो इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है। और ये भी वो पूछ सकते हैं बच्चों आगे जाके, ऐसा क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में आ सकता है कि कोई ऐसा कंपाउंड बताओ जिसमें सिल्वर की प्लस टू शो रही हो रही हो, तो वो ये वाला है। कोई ऐसा कंपाउंड बताओ जिसमें सिल्वर प्लस थ्री शो कर सकता है, तो वो ये वाला कंपाउंड है। ठीक है, अच्छे से कर लीजिए इसको क्वेश्चन को, बहुत इजी सा क्वेश्चन है, बट साथ साथ में जितने और पॉसिबल क्वेश्चन हो गए बन सकते हैं वो भी मैं आपको कराता रहूँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, बहुत सारा नया कंटेंट आने लगा है और सारे चैप्टर्स की एनसीईआरटी एग्जाम्पलर एक एक क्वेश्चन को हम अपलोड कर रहे हैं, वो भी पूरे प्लेलिस्ट में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।